Broadway ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਜਾਣ ਦੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਵੇਗਾ ਹਕੀਕਤ ਦੀ ਉਡਾਨ।
नमस्कार दोस्तों, मैं AMARJEET Broadway Immigration Services से लगातार कोशिश इस चैनल के ज़रिए UK VISA को लेके हर लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट आपसे शेयर करते रहें। सो आज आपसे दो चीज़ों पे हम बात करेंगे, एक TIER2 VISA पे और एक STUDENT VISA पे। TIER2 VISA पे एक कन्फ्यूजन था कि जो न्यू रूल्स आ रहे हैं क्या वो प्रेजेंट स्टूडेंट्स को अफेक्ट करेंगे, मतलब जो स्टूडेंट्स सॉरी जो कैंडिडेट्स ऑलरेडी TIER2 VISA ले चुके हैं, जिनका TIER2 VISA एक साल, दो साल या तीन साल का है, तो उन्हें एक्सटेंशन की ज़रूरत पड़ेगी क्योंकि TIER2 पाँच साल पूरा करना होता है टू गेट पीआर। तो उसके ऊपर उन्होंने क्लियर किया है कि जो लोग एक्सटेंशन में आएंगे उनके ऊपर नई सैलरीज अप्लाई नहीं है, मतलब उनको पुरानी सैलरीज के ऊपर ही जो नॉर्मल इंक्रीमेंट्स वो लगाएंगी उनकी कंपनी, उसी के हिसाब से ही वो अपने वीज़ास को सिक्योर्ड कर सकेंगे। तो मतलब एक्सटेंशन वाले जो लोग हैं वो सेफ़ हैं यहाँ पे, उनके लिए कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि उनको सबसे ज़्यादा टेंशन थी। लेकिन जो नए जाएंगे उनके लिए डेफिनेटली अप्रैल से रूल चेंज हो रहे हैं, आप सबको पता है अब तक। तो जिन्होंने अप्लाई करना है TIER2, I advise you कि आपको अप्रैल से पहले पहले कर लेना चाहिए, और पहले का मतलब कम से कम डेढ़ दो महीने पहले करना होगा क्योंकि TIER2 VISA में भी आज की डेट में टाइम लग रहा है। जॉब्स की अवेलेबिलिटी, कॉस्ट लेटर्स की availability, it all taking time. So better to process your applications as soon as possible. और जो स्टूडेंट्स जाना चाहते हैं, स्टूडेंट्स को मैं बता दूं, स्पाउस जाने का अब कोई रास्ता नहीं है आपके पास सिवाय सितंबर इनटेक के। शायद वहाँ पर कुछ रिसर्च प्रोग्राम खुलेंगे, लेकिन उसमें भी सब लोग एलिजिबल नहीं हो पाएंगे। So it depends who will be eligible in those research program. But आप डायरेक्ट फॉर मास्टर्स या प्लस टू के बाद ग्रेजुएशन के लिए जा सकते हैं। लेकिन प्लस टू के बाद जो ग्रेजुएशन जाना चाहते हैं, अब उनके लिए हम एक ऑप्शन लेके आए हैं कि आपको तीन साल नहीं पढ़ना पड़ेगा, आप बीएससी टॉपअप या बीए टॉपअप प्रोग्राम्स भी वहाँ पर ले सकते हो। उनमें आपको सिर्फ एक साल ही पढ़ना होता है और उसके बाद आप अपना पोस्ट स्टडी वर्क VISA हासिल कर सकते हो और आप ग्रेजुएट हो जाओगे। ये सबसे शानदार रूट है, इसके लिए आप टीम से मिलके डिटेल समझ सकते हैं और इसमें आपका दो साल की फ़ीस बचेगी, दो साल पढ़ने का समय बचेगा। रिक्वायरमेंट की बात करूं, प्लस टू सिक्सटी परसेंट होना चाहिए, गैप मेजर इश्यू नहीं है, तीन चार साल तक का चलेगा, और लेकिन IELTS सफिशेंट ज़रूर होना चाहिए, कम से कम सिक्स ओवरऑल फाइव पॉइंट फाइव ईच, या फिर PTE का स्कोर फिफ्टी या उससे ऊपर ऊपर। तो ये स्कोर्स अगर आपके पास हैं तो आप सीधे अपने पैसे बचा सकते हैं लाखों में।
और जो मास्टर्स वाले स्टूडेंट हैं उनके लिए भी अभी जनवरी इनटेक ओपन है। So those who want to hurry up they can immediately meet the team. कल वाले शो में मैंने बताया था कि दो यूनिवर्सिटीज़ अभी भी रिक्रूट कर रही हैं, जिसमें रिग्जैम यूनिवर्सिटी है और बीपीपी यूनिवर्सिटी। विदाउट IELTS भी पॉसिबल हो सकता है। सो तुरंत टीम को मिलें और अपने केसेस को रजिस्टर करें। ब्रॉडवे के साथ आप कोई भी एप्लीकेशन अप्लाई करते हैं, सबसे बड़ा बेनिफिट आपको मिलेगा कि आपको पैसे देने हैं VISA लगने के बाद। Thank you.
Broadway ਤੁਹਾਡੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਜਾਣ ਦੇ ਸੁਪਨਿਆਂ ਨੂੰ ਦੇਵੇਗਾ ਹਕੀਕਤ ਦੀ ਉਡਾਨ।